आपके लेकर आई हूँ कि पार्टी के बाद हैंग ओवर क्यों होता है? अफसर कई लोगों का ये मानना है कि जब हम पार्टी में जाते हैं और ड्रिंक्स अगरा करते हैं उसके बाद ही हमें हैंग ओवर होता है जी नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है कई बार जब आप पार्टी में जाते हैं और ड्रिंक नहीं करते हैं उसके बाद भी हैंग ओवर हो जाता है अब आप सोच रहे होंगे कि बिना ड्रिंक करें हैंग ओवर कैसे होता है? तो आईए मैं आपकी दोस्ता आज आपको बताती हूँ कुछ ऐसी विशेश बातें जिनको जानकर आपको पता चलेगा कि पार्टी के बाद हैंग ओवर होता क्यों है? टिप नमबर वन है भूग जी हाँ शराब पीने के बाद कई बार हमारे शरीर पर नाकरात्म फ्रभाव पड़ता है जिसकी वज़े से भूग संबन नित परशानी हो सकती है परिणाम जरूप हमें हैंग ओवर हो जाता है टिप नमबर टू ज्यादा पेशाबाना क्या आपको पता है कि जब भी आप ड्रिंक करते हैं तो आपको बार बार बात्रून जाना पड़ता है जिसकी वज़े से आपकी बादी डिहाइडरेट हो जाती है और आपको काफी अजीद सा फील होता है इस सिच्वेशन में आप ज्यादा से ज्यादा पानी पीने की इच्छा रागूरत करते हैं जिसकी वज़े से आपको हैंग ओवर जैसा फील होता है नमबर थ्री रक्त पर पढ़ता है प्रभाव जब भी आप एलकोहल का सिवन करते हैं जी हाँ जब भी आप शराब पीते हैं तो आपका बलड प्रभाव जब भी आप एलकोहल का सेवन करते हैं तो आपके पेट पर भी काफी प्रभाव पढ़ता है शराब पीने के बाद आपके शरीर के अंदर एसिट ज्यादा मात्रा में बनता है जिसकी वज़े से बार बार उल्टी आना, कब्स होना, एसिटिटी होना आपको हो सक होता है जिसके परिणाम सरूप आपको हैंगोवर होता है सोने पर प्रभाव अगर ठीक तेरी के से नहीं सो पाते तो आपको ज्यादा धकान रहती है मान लीजिए कि आप देर राद तक किसी पार्टी से आए है बेशक आपने ड्रिंक ना की हो लेकिन अगर आपको सोने का स इन साइट आपने किस तरीके से आपको हैंगोवर सता सकता है किन-किन कार्णों की वज़े से होता है हैंगोवर इन साय टिप्स को आजबाई और अपने व्यूस को हमाय साथ श्रेक करिए मेरी ब्यूटी और हेल्शे रिलेटी वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर like, share और subscribe कीजिए